हिंद दोस्तों तो जैसा कि आप सभी को बताया कि B P S C T R E one point zero and two point O के जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो सेलेक्टेड हैं, उनका कब तक ज्वाइनिंग होगा और स्कूल अलॉटमेंट कब तक होंगे और पदस्थापन पत्र वितरण कब से प्रारंभ हो जाएगा। तो इसके मैं पल पल की अपडेट आप सभी को देता रहता हूं। तो ऐसे में फिर से एक बहुत ही बड़ी अपडेट इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के बीच शेयर करने वाला हूँ। तो इसीलिए मैं चाहता हूँ कि आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि हर एक इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच सके। तो अगर मैं बात करूँ इस वीडियो में तो B P S C T R E one point zero के सप्लीमेंट्री रिजल्ट वाले और टू पॉइंट ओ के कैंडिडेट के द्वारा बार बार यही कमेंट आ रहा था कि सर कब से मेरा फाइनल स्कूल allotment लिस्ट जारी होंगे और क्या आज किन किन ज़िलों के आने के संभावनाएं हैं और कब तक सारे ज़िलों का मिल जाएंगे। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं और इससे पहले मैंने और एक दो डिस्ट्रिक्ट का दिखाया। तो चलिए आज मैं फिर से एक अपडेट आप सभी के बीच शेयर करने वाला हूं।
तो वीडियो
स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, वीडियो को अंत तक जरूर देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के भी शेयर करें ताकि आपके साथ साथ आपके दोस्तों को भी हेल्प मिल सके। तो चलिए मैं बात करता हूँ कि फाइनली जो कैंडिडेट बहुत ज़्यादा वेट कर रहे हैं स्कूल आवंटन को लेकर, तो मैं इससे जुड़ी आपको बिल्कुल अपडेट बताऊँगा कि कब तक आपके अपने डिस्ट्रिक्ट का स्कूल अलॉटमेंट हो जाएगा और कब तक आप लोग ज्वाइन कर लेंगे। तो चलिए मैं इससे पहले थोड़ा सा ये जो अपडेट है आपके कटिहार डिस्ट्रिक्ट से निकल के आएंगे आए हैं और इससे क्या रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है आइए मैं आपको ये शेयर करूंगा।
एक।
फिर वीडियो के अंत में आपको कुछ महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं। साथ ही मैं बात करूं तो आप लोग देख सकते हैं कट, कटिहार डिस्ट्रिक्ट का ये लेटर है और बताया गया कि सेवा में सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी जिला कटिहार विषय द्वितीय चरण की शिक्षक नियुक्ति टी आर ई टू के तहत चयनित विद्यालय अध्यापकों के विद्यालयों में पदस्थापन के संबंध में प्रसंग अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना के पत्रांक सात यहाँ पे देख सकते हैं दिनांक आठ एक दो हज़ार चौबीस विषय विषयांकित संदर्भ में अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना के प्रारंभिक सत्र में यहाँ पे देख सकते हैं माध्यम से बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा द्वितीय चरण यहाँ पे टी आर ई टू की शिक्षक नियुक्ति के सापेक्ष काउंसलिंग के उपरांत सफल अभ्यर्थियों को तदर्थ नियुक्ति पत्र। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे बताया गया कि विषयांकित संदर्भ में अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना के प्रासंगिक पत्र के माध्यम से बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा द्वितीय चरण टी आर ई टू की शिक्षक नियुक्ति के सापेक्ष काउंसलिंग के उपरांत सफल अभ्यर्थियों को तदर्थ नियुक्ति पत्र प्रदान किया जा चुका है। नवनियुक्त अध्यापकों के विद्यालय पदस्थापन के निर्मित रेशनलाइजेशन अर्थात जिले के प्रत्येक विद्यालय में जाकर छात्रों का नामांकन, शिक्षक की उपलब्धता एवं आवश्यकता अनुसार शिक्षकों के पदस्थापन का प्रस्ताव अपोहर ताक्षरी के माध्यम से समर्पित किया जाना है। तो देखिए ये जो आपके लिए इन्फॉर्मेशन दिया गया ये आप लोग पढ़ सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। और बहुत सारे का ये भी मैसेज आ रहा था कि सर ये जो है वो क्या पहले का नोटिस है या अब का है। तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि दोस्तों ये अब का नोटिस है और मैंने पिछले वीडियो में आपको ये भी दिखाया था कि उस नोटिस में जो अपर मुख्य सचिव का जो नोटिस आया था उसमें ये बताया गया था कि आपके रेशनलाइजेशन के थ्रू आपके जो विद्यालय पदस्थापन है वो प्रारंभ हो जाएंगे। तो इसमें ये बताया गया था कि सबसे पहले अलेवन ट्वेल्थ के होंगे। तो देख सकते हैं इस नोटिस में अध्यापक यूनिट को पहले विद्यालय आवंटित किया जाए, अर्थात कक्षा अलेवन ट्वेल्थ की यूनिटों को सबसे पहले विद्यालय आवंटित किया जाना है, क्योंकि इन यूनिटों के अध्यापक कक्षा नाइन टू टेंथ को भी संभाल सकते हैं। तो ये आपको मैंने पिछले वाले वीडियो में भी दिखाया था और जो अपर मुख्य सचिव का शिक्षा विभाग का ऑफिशियल जो लेटर आया था उसमें भी मैंने दिखाया था। और अब धीरे धीरे करके सभी डिस्ट्रिक्ट में अपने अनुसार जो है लेटर जारी करना प्रारंभ कर दिए हैं। अब इसके बाद की अगर मैं बात करूं तो संभाल सकते हैं और उससे नीचे की कक्षा को आसानी से संभाल, यहाँ पे देख सकते हैं संभाल सकते हैं यूनिट की संख्या को अंकों में, अर्थात वन टू थ्री इत्यादि दर्शाया जाना है। अतः जिला शिक्षा पदाधिकारी कटिहार के माध्यम से रेशनलाइजेशन हेतु प्राप्त प्रस्ताव को मूल रूप से पत्र के साथ संलग्न करते हुए वैलिडेट किए जाने के निमित्त यहाँ पे देख सकते हैं निर्देश दिया जाता है कि उक्त कार्य हेतु संबंधित प्रखंड के प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी स्थापित कर विद्यालय प्रधान के सहयोग से रेशनलाइजेशन का प्रस्ताव दो दिनों के अंदर यहाँ पे देख सकते हैं कि अधोहस्ताक्षरी को समर्पित करना सुनिश्चित सहयोग से रेशनलाइजेशन का प्रस्ताव दो दिनों के अंदर यहाँ पे करना है। तो मैं बात करूँ तो दो दिनों का अंदर यहाँ पे दिया गया, यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका मतलब साफ-साफ ये देख सकते हैं ये लेटर जो है वो 20 तारीख का ये दिया गया था। तो दो दिनों के अंदर मतलब 20, 21, 22, तो 22 में छुट्टी था, इस कारण से हो सकता है डिले हो सकता है, बट चांसेज हैं कि एक से दो दिनों में इसका प्रारंभ हो जाएंगे। लेकिन फाइनली इस वीडियो के माध्यम से क्या अपडेट रहा है, मैं ये आइए आपको ये सारा कुछ इस वीडियो के माध्यम से यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ। तो देखिए सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो ये लेटर मैंने आपको क्यों दिखाया, साथ ही मैं अगर थंबनेल पे लिखा हूँ कि आज किन किन ज़िलों का आवंटन होगा, तो मैं वो लेटर क्यों दिखाऊँ। मैं वो लेटर इसलिए दिखाया हूँ कि ऊपर से देखिए मुख्य शिक्षा विभाग के थ्रू सभी ज़िले के जो भी एजुकेशन ऑफिसर हैं उनको यहाँ पे लेटर या साफ-साफ अक्षरों में बताया गया कि अब स्कूल आवंटन स्टार्ट किया जाए। इसका मतलब साफ-साफ होता है कि जब स्कूल आवंटन अगर स्टार्ट हो जाए तो इस दिन को प्रोसेस लगने में मैक्सिमम पाँच दिन लगते हैं। तो आप लोग सोच सकते हैं कि पाँच दिनों के अंदर सभी ज़िलों के आने प्रारंभ हो जाएंगे, ये आप लोग श्योर रखिए। और जो भी चैनल के माध्यम से या किसी अदर चैनल के माध्यम से जो आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा टाइम लगेंगे, तो ऐसा आपको नहीं है। मैं जो आपको बताता हूँ आप लोग बिल्कुल ध्यान से रहिए, क्योंकि जब ये लेटर पिछले बार टी आर ई वन से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और बिल्कुल टी आर ई वन के अगर कैंडिडेट होंगे तो उनको पूरा पता होगा कि मैं जो भी इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ बिल्कुल ऑफिशियल रहता है और बिल्कुल आपके मैच भी करेंगे। देखते हुए मैं बात कर रहा हूँ कि देखिए, एक तरह से मान लीजिए कि आज से आपके स्कूल आवंटन का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, क्योंकि देखिए प्रोसेस का सबसे निचला कदम होता है कि जिस भी स्कूल में जितने सीट खाली हैं, नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हैं, सबसे पहले जो होता है यही लिया जाता है। देखिए जैसे ही मैंने आपको पहले ही बताया कि रेंडमाइजेशन सॉफ्टवेयर के थ्रू होना है, तो ये होने में मैक्सिमम एक दिन लगते हैं। जैसे मान लीजिए आज तेईस है या चौबीस है या पच्चीस है, आज अगर स्टार्ट हो गया तो ये करने में मैक्सिमम चार से पाँच घंटे लगेंगे आपको, ठीक है। नहीं तो हो सकता है किसी किसी ज़िले में थोड़ा बहुत परेशानी होता है तो एक से दो दिन मैक्सिमम लग सकते हैं। तो इसके अनुसार भी मैं बात करूँ तो मैक्सिमम पाँच दिन होते हैं। और देखिए जितना भी टाइम अभी आपके लग रहे हैं तो बस एक ही चीज़ में अभी लग रहा है कि किस स्कूल में कितने पोस्ट खाली हैं, उसके अनुसार लिस्ट मंगाया जा रहा है, तो इसके बेसिस पे तो जैसे ही ये लिस्ट अगर आ जाएगा, सारा कुछ प्रोसेस हो जाएगा, तो मैं आपको बिल्कुल पिछले बार के अनुसार बताता हूँ कि एक से दो दिन आपके मैक्सिमम हो गए। और ये सब मिला के मैं बात करूँ तो कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जहाँ पे प्रारंभ हो चुके हैं, जैसे कि मैं बात करूँ बेगूसराय, फिर मैंने अभी देखा है आपको कटिहार, फिर सहरसा, कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जिनका ये प्रारंभ हो चुका है। लेकिन कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं थोड़ा सा स्लो चलते हैं तो उनको हो सकता है थोड़ा सा चार से पाँच दिन एक्स्ट्रा लग सकते हैं। लेकिन जो डिस्ट्रिक्ट अभी से ही लगे हुए हैं इस काम पे, तो बहुत जल्दी उम्मीद है कि आपके लिस्ट आना प्रारंभ हो जाएंगे। और फाइनली आज देखिए हम लोग शिक्षा विभाग से मिलने के लिए भी जाने जाने वाले हैं डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर से। तो मैं आपको शाम तक बिल्कुल एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन बताऊंगा कि क्या इस प्रोसेस में मैक्सिमम कितने दिन लग सकते हैं। तो फिलहाल ये सारे अपडेट्स थे और उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा तो जाने से पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को दबा के रखिए, जिससे कि आपको हर एक इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिल सके। और साथ ही मैं कोशिश करूँगा कि जो आपके डाउट इस वीडियो के माध्यम से कमेंट आ रहे हैं उन सारे का सॉल्यूशन मैं शिक्षा विभाग से लाने के बाद मैं आप सभी को अपडेट कर सकूं। और फाइनली आज देखिए दो से तीन हम लोग जो है डीओ के ऑफिस में जाके बात करने वाले हैं, जैसे बेगूसराय हो गए, फिर पटना के हो गए, क्योंकि जो मेन होता है वो पटना, ठीक है। अगर पटना का स्टार्ट हो गया तो सोच लीजिए कि उसके नीचे जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं सभी के स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि पटना मेन यहाँ पे आप लोग जानते ही हैं कि राजधानी में है, तो वहाँ का काम थोड़ा सा ज़्यादा फास्टली वहाँ पे संपन्न होगा। तो इसके अनुसार चलिए हम लोग आज मिल के फाइनली आप सभी को पूरे डिटेल्स में इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे। और साथ ही आपके कुछ कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा, क्योंकि आज मैं मिलने जा रहा हूं तो आपके कमेंट का जो भी क्वेश्चन आएंगे तो उसका जो सॉल्यूशन पूछने का मैं प्रयत्न करूंगा। तो हो सकता है अगर मैं लाइव भी आ सकूं, लेकिन शिक्षा विभाग का ऑर्डर नहीं रहता है, जिस कारण से देखिए मैं ज़्यादा जो है वो परेशान भी करना नहीं चाहता हूँ। तो फिलहाल ये सारे अपडेट्स थे और मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।